हम मानवों के स्वास्थ्य और क्षेम के लिए संक्रामक बीमारियों पर नियंत्रण करना आवश्यक होता है। इतिहास में इन सूक्ष्म जीवों की बदौलत मानवों ने अनेक स्वास्थ्य संबंधी दुखों और कष्टों को झेला है। सूक्ष्मजीव और परजीवी जो मेजबान में एक साथ रहते हैं, उन्हें उनके संबंधों के आधार पर हम तीन गुटों में बांट सकते हैं। सामान्य माइक्रोफ्लोरा समुदाय के सूक्ष्मजीव हर स्वस्थ मेजबान में रहते हैं। इनमें से कुछ संधि मिलते हैं, रोगजनक बन जाते हैं और इस प्रकार से इनमें से बहुत सारे सूक्ष्मजीव बीमारियों का कारण बन पाते हैं। इनमें से कुछ सूक्ष्मजीव लंबे समय तक चलने वाले संक्रामक बीमारियों के लिए जिम्मेदार होते हैं। इन्हें चिरकालिक संक्रमण कहा जाता है और कुछ सूक्ष्मजीव मामूली संक्रमण के लिए जिम्मेदार होते हैं। रॉबर्ट कोक नामक वैज्ञानिक ने सबसे पहले इन संबंधों के बारे में अध्ययन किया और उन्होंने संक्रामक बीमारियाँ और विशिष्ट बैक्टीरियम के बीच के संबंधों को स्पष्ट किया। इसी कारण आज हमारा रोगजनक सूक्ष्मजीव और बीमारियों के लक्षण इनके संबंधों के बारे में आकलन बढ़ गया है। ये बीमारियाँ मानवों के साथ संपर्क के कारण या हवा और जल के कारण संक्रमित होती हैं। ये अन्न और मिट्टी द्वारा भी जनित होती है। कुछ यौन संपर्क से फैलती हैं, कुछ बीमारियाँ रोगवाहकों से जनित होती हैं और कुछ बीमारियाँ प्राणियों के साथ संपर्क से फैलती हैं। अनेक सूक्ष्मजीव पौधों में जैसे गेहूँ, चावल, आलू, गन्ना, संतरा इत्यादि में भी बीमारियों को संक्रमित करते हैं। इन बीमारियाँ फैलाने वाले सूक्ष्मजीवों के कारण कृषि उत्पादन पर बहुत परिणाम होता है। अन्न में विषबाधा, अन्न में विषबाधा जिन्हें अन्न से जनित बीमारियाँ कहा जाता है, इस प्रकार की बीमारियाँ बासी या खराब खाना खाने से होती है। अन्न में विषबाधा का मुख्य कारण रोग फैलाने वाले जीवाणु जैसे बैक्टीरिया, कवक और परजीवी और उनके द्वारा निर्माण होने वाला विष होता है। ये विष अन्न को किसी भी तरीके से बाधित कर सकता है। अन्न बनाते समय, अन्न पर प्रक्रिया करते समय या फिर परोसते समय भी, घर में भी योग्य एहतियात लेकर अगर खाना पकाया न जाए तो वो खराब हो सकता है। पर्यावरण पर होने वाले बुरे परिणाम। पानी में काई का बड़े पैमाने में विकास होता है और जब ये मरती है तब इसका परिणाम विषैला होता है, जो अनेक जलचरों के मृत्यु का कारण बनती है। ये थी सूक्ष्म जीवों की दुनिया। इनमें से कुछ हानिकारक होते हैं, पर अधिकतर हमारे लिए लाभदायक ही सिद्ध होते हैं।